हम है अर्द सैनिक, हम है अर्द सैनिक, हम है अर्द सैनिक जाहिन, जाहिन सभी को जाहिन, मैं आप सभी का स्वाधत करता हूँ और जितने भी नागरिक और हमारे जवान चाहे कैंटीन से हैं, चाहे सिविलियान हैं कि इस खरिदारी से income और pension plan में अलर्ट रहें और ध्यान से सुनें कि यह संभव कैसे हो रहा है समान्य खरिदारी करते करते जदी हर नागरिक को pension मिलने लग जाए तो मेरा व्यक्तिकत मानना है कि इससे बेहतर जीवन किसी के लिए नहीं हो सकता है अब मैं इस पर विस्तृत इ जाने की कोशिश करूँगा हमारा जो में अमूल मंत्र है लेट्स क्रो चुगैदर आओ मिलकर आगे बढ़ें हमारी इस प्रजिक्ट का नाम है स्कीम का नाम है एसी अर्थ सेनी कंटीन इंकम और पेंशन फंड प्लान पर यह कंपनी में बहुत बड़ी नीड होती है कि हरे क पेंटीन वाला यह चाहता है कि कस्टमर मेरे साथ हमेशा जुडा रहे उसी उदेश्य को मध्या नजर रखते हुए यह प्लान हमने बनाया है राशन से पेंशन की योजना के अंतरगत 65 महीने में हर नागरी को हम पेंशन देने का एक खाब एक कोशिश एक प्लान लेके चल काम करता है किसके लिए अपने बुड़ापे को सीक्योर करने के लिए और इसमें कोई गौश्य कंटीन से मात्र खरीदारी करेगा जो रोज करता है और उसी पर उसे मासिक आय के साथ पेंशन प्राप्त हो जाएगी अब यह कैसे संभव है इस सोच के पीछे इस मिशन के पीछे यह उश्य मैंम का परीचे दे दूं यह उश्य मैंडम है इन्होंने इस कोंसेप्ट को डिजाइन करने के लिए प्रेडित किया और यह अर्शनी केंटीन में काफी जिमेवारी लिए हुए हैं इस स्कीम के अंतरगत मैंडम का यही सोच थी कि प्रतिये को करहनी जो अपनी घर का समान खरीदी है वही समान उसे खरीदना है वही शॉपिंग करनी है और उसको उसी शॉपिंग पे कुछ मंतली इंकम और अगर पेंशन मिल जाए तो हर महिला का जीवन सुधर जाएगा हम इसके अंदर ग्राग को कह रहे हैं कि वह रूटीन शॉपिंग करेगा हमारी कैंटीन से रूटीन पोड़क्ट खरीदेगा और प्राइज भी वही होंगे जो आम कस्टमर को हम दे रहे हैं कोई अतिरिक लागत उसे नहीं देनी पड़ेगी और इसी के अंतरगत उसे बोनस इंसेंटिव पेंशन और रिटार्मेंट ग्रेच्टी मिलेगी ज्यादा समयना लेते हुए मैं आगे इस पर और क्लारिटी के साथ बताने की कोशिश करता ह हम ने क्या किया कोई भी कमपनी कभी भी अपने जेव से कुछ पैसा नहीं देती हर कमपनी उसी मार्केटिंग प्लान के अंतरगत उसी प्रॉफिट और उसी सेविंग अंतरगत कस्टमर को उफर देती हैं अगर अपनी लेमेन की भाशा में कहुँ तो तेल तो तिलों से ही निकलेगा अगर GST भी देते हैं हम तो सरकार कस्टमर से लेती है कोई भी बीच की कड़ी ना मैनुफेक्चर देता है हर कोई GST अपने हिस्से का देता है उसी तरह से जो मार्जन है हमने जो प्लान पनाया है हमारी केंटीन में खरीदारी करने पर 15-20% क्या दिसकाउंट मिलता है हमने आपके इसी डिसकाउंट को इनकम सेविंग में और पेंशन प्लान में बदल दिया है हमने इस प्लान के अंतरकत यही रखा है कि आपके डिसकाउंट जो 15% था उसे हमने 2-5% कर दिया हर पॉड़क्ट के अंदर थोड़ा कम कर दिया और बागी जो बचा उसके हमने point बना के customer को दे दिये और उनी point के अधार पर आपकी income बनेगी उसी income में से pension fund कट कर जमा होगा और आपको अंत में pension दे दी जाएगी पैसेट वाईने के बाद suitable ASC network marketing plan है ये no product choice अन्य कंपनियों में या network के अंदर कभी भी product choice नहीं होती यहाँ पर आप हमारी अरसानी केंटीन में कोई भी brand खरीच सकते हैं दूसरा control price जैसे मैंने पहली slide में आपको बताया कि हमने discount को आपकी income और pension बनाने के लिए point बना दिये दूसरा easy joining process आईए खरीदारी कीजिए और आप member बन जाएंगे चोथा saturation point इसको थोड़ा मैं समझाना पड़ेगा network marketing में first है कि जो भी आदमी शुरू में जुड़ते हैं वो ही सबसे ज़्यादा कमाते हैं यह बच्चे बच्चे को पता है और एक दिन आता है कि नीचे वाले लोगों को member ही नहीं मिलते हैं और उसके बाद वो कमपनियों का saturation point आ जाता है जहां पर हमने क्या किया 65 महीने का प्लान बनाया अगर कोई भी नागरी कोई भी कस्टमर आज इस स्कीम में जुड़ता है तो वो 65 महीने तक खरिदारी करते हुए अपनी income और pension fund जो भी बनता वो प्राप करेगा और 65 महीने में वो ऊपर किसी भी level पर होगा उसको retired कर दिया जाएगा pension के साथ तो उपर वाले retired होते जाएंगे नीचे वाले promote होते जाएंगे इसका फायदा कि सबको मोका मिलेगा उपर जाने का और सारे senior होंगे कोई भी जिन्दगी वर उपर बैठके कमाई नहीं करेगा या income नहीं प्राप करेगा और सब सबसे बड़ी बात जो सबसे last point है no member joining member बनाने वाली scheme में या काम में सबसे बड़ी तकलीफ होती है member बनाना हम अब यहां कह रहे हैं कि आपको अपनी खरिदारी करनी है खुद member बनना है किसी को member नहीं बनाना तो यह असान हो गया बाएं से दाएं हमने लोगों को जोड़त या customer को जोड़ते जा रहे हैं और लोगों के नीचे लोगों की संक्या अपने आती जा रही है तो customer का customer member बन रहा है तो सभी को तीन member automatic अपने आप घर बैठे मिलने लग गए हैं कितनी pension बनेगी कितना मिलेगा यह मैं आगे बताता हूं इसके अंदर एक और खुबसूरत हमन आप जोइन करते हैं या member बनते हैं तो आपके नीचे जितने लोग जुड़ेंगे उनकी सेल का फायदा मिलता है हमने इस फार्मूले को भी यहां बदल दिया इसमें अब जो भी आदमी जुड़े चाए आज जुड़े चाए एक साल पहले जुड़ा हुआ है सब को level के अन incentive हमने बांटना है पूरी टीम के अंदर तो पूरी company के 22% profit हमने उठा लिया उस profit को दूसरे फार्मूले के अंतरगत 13 level पे level अनुसार बांट दिया percentage लिखी हुए सबसे नीचे ज़्यादा लोग है तो 22% का 30% सबसे नीचे उसके उपर 25 फिर 15 फिर 8 फिर 8 फिर 13 इस तरह से स पूरे के हाते में इंकम आ गई और उसके बाद तीसरे फार्मूले में हमने क्या किया कि जिस लेवल पे जितने भी लोग है उनकी total point को आपस में जोड दिया जोडने के बाद जो भी level income money उससे उससे divide करके एक point का हमने कीमत निकाल ली अब एक point की कीमत अगर 2 रुपे या 5 रुपे आ गई तो जिसकी जितनी shopping उस level पे उसको उससे गुणा कर देते हैं multiply कर देते तो उसकी अपनी income आ जाएगा तो इस तरह से इसके अंदर हमने बहुत ही खुबसूरती से design किया है कि जो आज जुडेगा उसको भी पूरी company की sale का फायदा होगा इसके बाद अगला है face wise tentative earning possibilities हमने यह गणना की है calculation की है जिसमें यह कहा गया है कि यदि सभी member सभी सदस्य सदिक जो भी इस अभ्यम परिवार में जूड़ चुके हैं यदि पांच दो सो पॉइंट की shopping करते हैं दो सो पॉइंट कई पूश्टें की कितने में बनेंगे मैं पर्स शब्दों में ब सर्फ के पड़क्त पर अगर सर्फ लेते हैं साबुन लेते हैं तो जिसका जितना ज्यादा डिसकाउंट उतने ज्यादा पॉइंट हमारे इस पॉइंट के वैल्यू के according सबसे नीचे दो रुपे 22 पैसे का पॉइंट बनेगा खरीदारी आपने 200 पॉइंट की की तो 200 इंकम बढ़ गई 200 इंट तीन जैसे उसके नीचे भी तीन तीन लोग आ गए आटोमेटिक अपने आप पूरे इंडिया से कहीं से भी तो आपकी जो पॉइंट वैल्यू की कीमत बढ़ गई चार रुपे फिर नो रुपे फिर सोला फिर एक सो पाँच दो सो चार सो आट सो और लास्ट में अगर आप देखें तो 41,000 रुपे एक पॉइंट की कीमत है अटार्ट 200 इंटू 41,000 तो आपको लगब 50 लाख रुपे की इंकम भी मिल सकती है पर मंत यह इसको लिवरेज इंकम कहते हैं इसी का लिवरेज इंकम कामाल यही है कि सभी लोग खरीदारी कर रहे हैं लेकिन आपकी position की वजए से आपकी advance में पहले से join करने की वजए से वो लोग आपके पीछे है तो उनकी shopping का फाइदा आपको मिल रहा है और 65 महीने में आप retire होके भार हो जाएंगे तो उनको भी मोका मिलेगा उपर पहुँचने का अगले 65 महीने का एक calculation दिये मैंने इस यह calculation की यह गणना की यह माना कि एक आदमी के नीचे तीन आदमी अपने आप member बनने वाले इस अभियान में ज्यादा से ज्यादा पांच महीने में आ जाएंगे जबकि अगर आप खुद विचार करें कि member बनना है बनाना नहीं तो हर आदमी member बनेगा हर केंटीन से लोग ज पहुंचने में 65 महीने लगेंगे अब इसी घंडा में दे रहा हूं हमने जो दिये एक महीने की इंकम को पांच से घुड़ा करते हैं तो 2717 रुपे मंतली इंकम उसी पॉइंट वैली 222 रुपे के हिसाब से और उसके बाद पेंशन फंड उसी का 30% काटते हैं तो 815 रुप जो आपको हर महीने 70% रिलीज होगी वो उसे एक करोड से जाड़ा नहीं दिया जाएगा और 30 प्रतिशत पेंशन फोन जो जमा हो रहा है वो भी एक करोड से जाड़ा नहीं अकुमूलेट करने देंगे आगे ये 65 महीने की गरना है ये 15 महीने की टेबल है फिर अगले 15 महीन की खरिदारी लगातार करता है तो पेंशन फंड जो उसका बनता है 62 महीने में एक करोड दस लाग बन जाता है और 56 महीने में एक करोड सत्रा लाग बनता जबकि हमने कहा है एक करोड तक ही मिलेगा तो 55 महीने में वह अपनी इंकम कमाकर रिटायर हो सकता है एक ये टेबल है पांच हजार की खरीदारी एक आदमी हर महीने करता है तो 65 महीने में उसकी खरीदारी बनती है 3,25,000 और उसे मिल क्या रहा है एक करोड रुपे की इंकम और एक करोड का पेंशन फंड साथ में रिटायर्मेंट ग्रेचुटी और समाने तोर पे अगर आप देखें तो उसने 3, 3,25,000 की शॉपिंग की कोई इंवेस्मेंट नहीं की इंवेस्मेंट जीरो लेकिन इंकम एक करोड भी आ गई और पेंशन फंड भी आपका एक करोड कठा हो गया और उसको एक करोड को यदि हम किसी इंशरेंस कंपनी में जमा करते हैं यह ध्यान से दिखीगा इस स्लाइड क तो एक करोड का जो पेंशन फंड आपका जमा होता है माल लेते हैं मिएसे 50,000,000 जमा हुआ आपका एक कोड़ जमा नहीं हुआ उस पचास लाग के पेंशन फंड को यदि टाटा कंपनी में जमा करते हैं तो आपकी पेंशन पर मंत बनती अठाइस हजार छेसों रुपे और अगर वही 75 लाग कठा हो गया आपने अच्छी शॉपिंग की तो 43,000 रुपे पर म बाद वो जो पैसा हमने आपका पेंशन फंड जमा किया है वह आपके परिवार को दे दिया जाएगा यह है इस प्रजेक्ट की खुबसूर्ती अब इसमें कई लोग कहते हैं कि मैं तो 5000 का खरीदारी नहीं कर सकता तो उन्हें हम सला देते हैं कि भाई आप 100 पॉइंट का हर 15 लाग और 15 लाग पर भी पैंशन फंड जो है पर मंत लग बग आठब हजार रुप्य पर मंत बनती है तो इसमें सभी को कमाने का मुका मिलेगा अब आते हैं डेट ऑब रिटायर्मेंट क्या होगी और कैसे डेट और रिटायर्मेंट मानी जाएगी डेट ऑव रिटायर्म वाली जब उसकी एक करोड हो जाती है वो और उसके बाद 30% वाली भी एक करोड रुपए अगर ही कठी हो जाती है तो उस दिन उसे रिटायर कर दिया जाएगा आगे चलते हैं बहुत ही असानी से आप इसे शुरू कर सकते हैं त्री इजी स्टेप पहला हमारी नजदी की कंटीन में जाईए और अभ्यम मेंबर बनने के लिए टेंटीन मैनेजर को को कि सर मुझे अभ्यम का मेंबर बनना है स्कीन का मेरी बिलिंग करो वह जैसे विलिंग करेंगे आप मेंबर बन जाएंगे दूसरा स्टेप अपना KYC अधार कार्ट पैंगार्ट जमाग कीजिए और अपना जो भी application form एक है वो भर के दीजिए और आपको एक ID मिलेगी तीसरा step और उस ID के अंतरगत 65 महीने shopping कीजिए और उस ID को अपने computer में, mobile में account को खोल कर आप रोज चेक कर सकते हैं कि आपकी income कितनी बनी, pension fund कितना जमा हुआ और आपने कितना कमाया और कितना आपको खरी आप बहुत असानी से समझ पाएंगे, आप किसी को समझा भी पाएंगे, ध्यान से देखिएगा, चाहें तो इसका photo भी खीच लो, अभी मैं आपको बता रहा हूँ कि जैसे ये बहुत easy slide है, जिसके अंतरगत सभी को समझ में आएगा, आप किसी को समझा भी सकते हैं, इसमे आपने कस्टमर को समझाईए या आपने दोस्त को समझाईए कि अरसेनी केंटीन में पहला कदम, आप आईए, खरीदारी कीजिए, आपको खरीदारी पर थोड़ा डिसकाउंट मिलेगा, और साथ में पॉइंट मिलेंगे, और उन पॉइंट के अंतरगत, अगले महीने step 2 मे जो पॉइंट हैं, वो आपके इंकम में बदल दिया जाएगा, और step 3, इंकम में से 70 परतिशत रिलीज कर देंगे, जो आपका डिसकाउंट हमने कम किया था, वो हर महीने 10 तारी को रिलीज हो जाएगा, 70 परतिशत इंकम के रूप में, और बागी 30 परतिशत पेंशन फंड म जमा हो जाएगा, step 4, आपकी इंकम एक करोड मैक्सिमम बन गई, आपका पेंशन फंड मैक्सिमम एक करोड पूरा हो गया, एक ये कंडिशन या फिर आपके 65 महीने पूरे हो गए, तो इन दोड़ों कंडिशन में जो भी पूरा होता है, आपको रिटायर कर देंगे, और रि ASC पर खरिदारी करें और चूट पर आपक्त करें, दूसरा पॉइंट, पॉइंट की महीने के हंत में इंकम के रूप में परिवर्तित करेंगे, तीसरा, इंकम में से 70 पर दिशचत आपको दे देंगे, दस्तारिक को 30 पर दिशचत पेंशन फंड जमा होगा, चोथा, चूरती से हमने प्लान किया है इसे, अब हम धीरे-धीरे इसमें सबजियों को एड कर रहे हैं, सबजियों पर भी आपको PV मिलेंगे, हम इसके अंदर गोल्ड स्कीम ला रहे हैं, किष्टों में गोल्ड खरी दिया और उस पर भी आपको PV मिलेंगे, अर्थ सेनिक फर्मेसी स चाता हूँ अमंत्रित करता हूँ कि यदि आप मेंबर बना सकते हैं, लोगों को इस सिस्टम से जोड सकते हैं, तो आप 65 महीने में एक करोड की बजाए, दो करोड कमा सकते हैं, कोई बड़ी मेहनत नहीं, इसके अंदर आपको क्या करना है, आपका एक करोड तो आ लड़ी ह सो मेंबरों को अगर जोड देते हैं, तो आपकी इंकम 65 महीने में दो करोड बन जाएगी, पेंशन फंड एक करोड ही रहेगा, तो जो नेट वरकर हैं, उनको यह इसमें एडवांटेज हैं, और साथ में 5 प्रतिशत टोटल कमपनी का गाइड इंसेंटिव के रूप में इन मेंबर ने रिटायर्मेंट से पहले 13,000 पॉइंट, वगर वही 200 पीवी की शॉपिंग करता है, तो उसे कार, एक तो पेंशन मिल गई, फिर कार मिल गई, रिटायर्मेंट ग्रेचुटी दे दी, तो बाकी धोल बजाकर स्वागत के साथ रिटायर्मेंट पे घर छोड़के ह हम आएंगे उसकी नई कार के अंदर, यह हमारी जिम्यवारी रही, और वो अगर 10,000 पीवी की शॉपिंग करता है, तो उसे एक बाइक मिलेगी, अब आप बताईए, आपने क्या किया, सामान्य शॉपिंग, कोई अतिरीक लागत नहीं, डिसकाउंट भी मिला, पॉइंट भ कोई मेंबर तीन महीने शॉपिंग नहीं करता, तो उस मेंबर को पैंडिंग लिस्ट में डाल जाएगा, उसकी आईडी को और नीचे वालों को एक एक स्टैप परमोशन मिल जाएगी, अगर तीन महीने बाद वो शॉपिंग करता है, तो उसे दुबारा से नई सिनियर्टी नया नमबर मिलेगा और उस सबसे नीचे, लेकिन आपकी जो इंकम है, पेंचन फंड है, वो आपको मिलेगा, वो पढ़ा रहेगा, उसमें एड ओन होना शुरू हो जाएगा, और इसके बाद जदि आप तीन महीने, फिर बारा महीने और शॉपिंग नहीं करते, तो आपकी सैनिक विद्वा सायता कोश में डाल दिया जाएगा, ये कुछ एक एडवाइज है, इतिहास कहता है, स्विकार करो प्रयतन करो, जदि आपने देखा हो, अभी नाटू नाटू एक सौंग आया था, और इसने आसकर जीता, आप सब में से सहमत होंगे, कि जिसने ये गाना ल दिख रहा हूं और मुझे ओसकर अवार्ड मिलेगा, धीरु भाई अम्मानी भी, अगर आप देखें, हमारे ये बीच से आज इंदुस्तान का सबसे अमीर आदमी बन चुका है, उसे भी नहीं पता था कि वो क्या कर रहा है, हम जो आज कर रहे हैं, किसी को नहीं पता कि इस आप कीजिए और आपको पेंशन प्राप्त हो जाएगी, अब ये आपको देखना है कि आप इसको सुविकार करके रेगुलर खरीदारी करने की कोशिश करते हैं या इस पर कोश्चन अंसर करते हैं, आगे क्या राशन पर पेंशन संभव है, मुझे उमीद है आप सब आप इस बात को सुविकार करेंगे कि हाँ या इस संभव है, पेंशन मिलने से प्रते परिवार सुरक्षित होगा, नागरीकों को जीवन को सुरक्षित करने के लिए इससे असान कोई तरीका किसी और के पास है, तो किर्प्या हमें बताए ताकि उसे भी हम लाने की कोशिश करें इससे देश की तरक्की होगी, हम ये मान के चल रहे हैं कि यह पेंशन प्लान, बिजनिस नहीं है, यह समाज कल्यान का रास्ता है, अगर आप खुद जुरते हैं, दस लोगों को जुरते हैं, तो उनको भी पेंशन मिलेगी, वो भी आपको दुआएं देंगे, और सबसे है, शौप, शेर, सपोर्ट, ग्रोट तुगेदर, शौपिंग करो, शेर करो, सपोर्ट करो, क्योंकि हमने पूरी सेल में जो आपका मार्जन बनेगा, आपका उसमें से एक परितिशत सैनिक विद्वा साहता कोश में भी जाएगा, तो यह जवानों को सपोर्ट भी कर रहे ह और ग्रोट तुगेदर सबकी शौपिंग से सारे एक साथ आगे बढ़ेंगे, धन्यवाद, जैहिन,